हेलो गाईज दिस दोसन और वेल्कम बैक टो श्किल सेज्ट आज हम लोग करने वाले हैं वर्ल पॉलिटिक्स कार्टून सिरीज का चैप्टर 6 पार्ट 6 और यह आपका सेकेंड लाज़ चैप्टर है इस वर्ल पॉलिटिक्स का क्योंकि इस वार सी लेवस रिडिश होगे थे चैप्टर 7 और चैप्टर 8 नहीं आ रहा है तो हम लोग उसके कार्टून को नहीं देखेंगे और आपका अब इस समय भी बहुत कम हैं तो हम लोग जल से जल कोसिस करेंगे कि यह सिरीज समाफ्थ हो और मैप का सिरीज आ है और हम लोग मैप के सिरीज में भी हर एक आ सकता है तो आज का का लेक्चर का अनलेसिस हम लोग स्टार्ट करते हैं इसमें बहुत सारे आपका क्या मिलेगा और लोगो वेगरा मिलेगा तो आप लोगो को क्या करना है इस सारे लोगो और इंटिट्यूशन जो आपको दिख रहा है लोगो यानि नोट पीपल लोगो आइकन जो आप समझ सकते हैं तो आपको बिल्कुल याद रख लेना है कि किन का लोगो है कौन सा इंटिट्यूशन है कब बना था हेड़ क्वार्टर कहां पे है किस लिए बनाया गया था ठीक है और इसका में एम क्या है तो लाइक यह दोखो यह यह यूनाइटेड नेशन का है यहां पे पुरा वर्ल्ड का पिक्चर दिया हुआ है यह ओली ब्रांचेज है इसी परकार यह वर्ल्ड बैंक है यह आइमेप तो आपको लिखा हुआ है बर्ट आपका बोर्ड में यह लिखा हुआ नहीं आएगा यह क्या हो जाएगा आई एए इंटरेशनल एक्सपेक्टेड कोस्टेंगे तो इस तरह से आपका यह पांच आपका कवर हो जाएगा और आगे का काट्वन को एनलेसिस करने से पहले आप लोग को बताना चाहेंगे कि अगर आप लोग पिछले वीडियो को नहीं देखें है तो जाएगे पहले उनको देखके आईए और PDF डाउलोड करना है तो हमारी टेलिग्राम चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है या फिर आप लोग कॉमेंट बॉक्स से भी ले सकते हैं या फिर अगर आप लोग टेलिग्राम कोशिस कर रहा है आप लोग समझने का कोशिस कीजिए देखिए यहां पर जो है यह तो आप लोग को पता चलेगा यहां पर देखिए श्टार्वेशन जीनोसाइट तो बहुत साले का क्या है अंसन्टैनिटी है और गरीबी है डार्फ़र एक रिजन का बात करें पर्टिक् हो सकता है हम लोग देखेंगे तो सबसे पहले देखिए कि यहां पर कह रहा है तो यह आप लोग पहुत ही सिंपल है यह दिखा रहा है है और सुधान कहां पर आप लोग नीचे कॉमेंट बग्स में बताएगा जरूर अफ्रिकन कॉंटिनेट में तो मैं बताते हूं बट आ सब्सक्राइब चले अब अपलोग इसको याल रख लिए ध्यान देख लिए तो आप लोग आंसर लिख पायेगा इस्टावेशन जिनोसाइट होर तो आप लोग में देख लेएगा तो अच्छे से तो आप लोग को पता चल जाएगा कि क्या क्या क्राटउन गन्वें किस तरह का मेसेज दिखा रहा है काटून क्या बताना चाहिए लोगों को अब बीग हेल्पिंग ओफ वर्ट्स देखें यहां पर यहां पर यहां पर कितना ज्यादा क्राइशीस है तो तो अनली बिकॉस दूरिंग इस क्राइशी इंटरनेशनल ओर्गनाजेशन परफॉर्म यह हुआ नहीं था ठीक है वहां पर कोई फंड नहीं पर फॉसाया गया था तो यह बहुत ही ज्यादा ही था और परजेन टाइम में आप लोगों को देखें यह जो कोवीड का क्राइसिस हुआ है कितने लोग मढ़े लाखों लोग मढ़े और इसमें सबसे बढ़ा humanitarian ठीक है humanitarian work कौन कर रहा है आप लोगों पता है वो कर रहा है third world आप लोग पढ़े है ना first world second world और third world third world जो की गरीब है ठीक है under developed nation है बहुत सारे developing nation है और उसमें से सबसे अच्छा सा developing nation में one of the most successful developing nation में India जिया आप लोगों को बिल्कुल गर्व होना चाहिए कि हमारा प्यारा भारत सबसे ज्यादा humanitarian work कर रहा है अभी तक में लगवग 150 countries को support किया ठीक है तो आप लोगों को प्राउड होना चाहिए तो इसी परकार का यह सिफ debate और discussion से बात नहीं चलता है लोगों तक मदद महुचाना होता है तो यह crisis का यह चीज हुआ था और आप लोगों को बस ऐसा या answer लिखना होगा ठीक है और आप लोग इसमें इस यह से प्रोटेक्ट कर रहा है कौन प्रोटेक्ट कर रहा है देखो United Nation अपने आपको प्रोटेक्ट कर रहा है तो अब यह क्या चीज देखते हैं questions में देखें कि दो पता चल जाएगा हम लोगों को question कर रहा है कि what does the garden represent it represents the UN attack on the Lebanon by Israeli force समझ में आ रहा है न यानि कि role of UN role of United Nation on the attack of Lebanon by Israeli force who is the person being commented in the garden तो वो जो person अपने आपको सिल कर रहा है जो प्रोटेक्टेट है चारो तरफ से वो क्या होन है UNHC का Secretary General United Nation Security Council का वो क्यों है Secretary General है जो कि head होता है so what does the message convey it conveys message on the relevance of the UN as immediate follow-up was not there by Israeli forces despite passing a resolution from the UN यानि कि यह दिखा रहा है कि UN का डिलिवेंस उतना नहीं रह गया है जो कि बिल्कुल सही है मेरे हिसाफ से भी आप लोग देखे तो बहुत ही ज़्यादा crisis होता है और जहांपे जो कंटी फेवर में होता है वो फेवर तो कर देता है बड़ युनाटी निशन बहुत ज़्य सबसक्क ने रहा था उनाटीड नेशन का नहीं डवली यो का तो यह सब जो चीजें हैं सुचने वाली बात है और यहींद नेशन का कहीं-डिरे-दीरे समप्त हो रहा है ठीक तो यह था बहुत ही सीपल अब चलते हैं नेश काटून के उपर और यह आपका लाष्ट काटू आप लोग सबसे पहले देखें एक पर्शन है एक हाथ में उनाटेट नेशन एक हाथ में वार यह जरूर कौन पर्शन होगा युएस तो अमेरिका रिपर्देंटेट बाद में इन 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 इस पिक्चर दे युएस के फोर्श दे कंट्री बैक्सप्टिंग दिसीजन अफ इफ दे राइट बन्डेट यू अगर उनाटेट नेशन से तुम बात नहीं मांते हो उसके रूल शें गृप्ट जैनल यानि की वार उल युएश क्या करता था कोई भी करद नेशन के जो रूल नेगृशन पर नहीं चल रहा है तो उसके बात वह तो युदी करता था आट U.N. cannot stop the U.S. from doing whatever it wants. The influence of the U.S. is considerable because of its huge economy. As a single largest contributor to the U.N. आप लोग बताएए कि U.N. में, U.N. का जो बजट होता है, उसमें U.S. का कितना contribution है, ठीक है? आप लोग परसेंटेज में भी बता सकते हैं, या फिर इन टम्स ऑफ रूपीज में भी बता सकते हैं, डॉलर्स में. So, the U.S. has unmatched financial power. With its veto power, the U.S. can stop any moves that it finds anything or damaging to its interests. ठीक है? कोई भी इसके interest लेकर, चलो मेरे को ये करना है. So, we can say that, United Nations cannot have a power to stop U.S. और इसकी alliance भी आप लोग जान दे, NATO, और बहुत ही बड़ा ये power हो गया है, ठीक है? So, the power of the U.S. needs veto within the organization also ensure that it is considered a degree of say in the choice of the security general of the United Nations. तो आप लोग समझ रहें, UN के security general का भी influence होता है. The U.S. can and does use the power of split the rest of the world to reduce opposition to its policies. And जो भी कंडीज बड़ा होता है, जितना इतना power होता है, ठोगो तो किसी को भी split कर सकता है, तो ये था कि, United Nations stop नहीं कर सकता है U.S. को, जैसे भी उसका power है. अब लास्ट कोश्यन है, if the right one don't get you, then the left one will clarify this statement. तो अब लाँ कौहन से तो पता चल गया, बट फिर भी एक basis देख लेते हैं. So the statements represent the hegemony of the U.S. पहले ही बोले, like, U.S. अमेरिकन अटेक्ट ओ इराक 1991, despite United Nations, didn't give the mandate, mandate नहीं दिये था, उसके बाद अमेरिका क्या क्या अटेक कर जाना, so like, United Nations से अगर बात तुम नहीं मान रहो, तो तो दूसरा option war है, और उससे तुमको करना ही पड़ेगा, और वो यूद करता है, जब यूद करता है, तो वो computer बाद खेलता है, ठीक है, so, when Iraq captured Kuwait, many measures were taken to make Iraq understand, after the failure of all measures, United Nations permit use of force in order to free Kuwait from Iraq invaders, army of America and 34 countries attack Iraq and get succeeded, this is known as the first world war, तो यह से आप लोग को यह पता चलता है, कि अगर United Nations वाला बात नहीं मान रहा है, तब तो हम अपना force लेके चलेंगे, और उसमें United Nations भी साथ रहेगा हमारा, मेरा power जो इतना है, तो कुछ इस परकार का hazard मैं नहीं दिखा रहा है, वो statement, और इसी के साथ, इस cartoon का analysis समापत होता है, ठीक है, आप लोग बताए, comment box में, कैसा लगा यह analysis, अच्छा लगा, तो वीडियो को जो हुड लाइक कीजिएगा, अपने इस दोसरों में भी सेर कीजिए, और PDF डाउलोड करना है, तो हमारे टेलीग्राम चेनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, लिंक डिस्क्रिप्सन बॉक्स में दिया हुआ है, ठीक है, या फिर आप लोग टेलीग्राम पे, डाइक सर्च कीजिए, देस्किल सेज, बिदाउट एनी स्पेस, तो आपको आपे बिल जाएगा, वहाँ से भी आप लोग डाउनट कर सकते हैं, और इसी के साथ, यह आज का पार्ट सामत होता है, मिलते हैं, जल्दी लाश पार्ट में, तो गाइस, थेंग्यू पो वाचिंग दिस वीडियो, दिस ए रोचन, साइनिंग आफ,